समाज सेवी का समाज में एक अहम रोल है, एक अहम योगदान रहता है। जितनी भी जुड़ी हुई जनता से जुड़ी हुई मुद्दे हों, परेशानियां हों, कहीं ना कहीं समाज सेवियों की मदद से ही वो मुद्दे भी हल किए जाते हैं या उन मुद्दों को प्रशासन और सरकार तक लाने का लगातार प्रयास किया जाता है। नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Dainik Shiv Times से, मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। लगातार बदलाव हो रहे हैं और वहीं दूसरी तरफ बदलाव इन चीजों पर हो रहे हैं, शायद जे कहीं ना कहीं जनता का उन तक कोई फायदा नहीं होने वाला। पर हाँ, ये चीज जरूर है कि लगातार जहां पर बदलाव हो रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ महंगाई दरें आसमान छू रही हैं। चल एलपीजी की बात करें, जहां पर अब एलपीजी एक हजार चुरंजा रुपये पांच रुपये, चुरंजा रुपये पांच पैसे तक हो चुका है। और वहीं दूसरी तरफ बात करें पेट्रोल डीजल के दाम भी आसमान छू रहे। कहा यह गया था कि गरीबी खत्म होगी, पर क्या लगता है जनता को गरीबी खत्म हो रही है? और वहीं दूसरी तरफ कभी हिजाब कंट्रोवर्सी, अब एक नई कंट्रोवर्सी थी लाउड स्पीकर को लेकर, जिसकी हवा बाहर से अब हमारे जम्मू कश्मीर में पहुंची, जहां पर एक तरफ प्रदेश अध्यक्ष भाजपा के कह रहे थे कि चार चार लाउड स्पीकर लगाइए, और वहीं दूसरी तरफ जेएम जम्मू म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का आदेश आता है कि अब जो कि लाउड स्पीकर पर बैन कर दिया गया है। छह बजे, दस बजे से लेकर रात सुबह छह बजे तक कोई भी लाउड स्पीकर मंदिर हो, मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो या चर्च हो, नहीं लगेगा। एक समाज सेवी की राय लेनी बहुत ही अनिवार्य है। इस समय हमारे साथ सोशल एक्टिविस्ट और साथ साथ कोटली कॉलोनी वेलफेयर के चेयरमैन जुड़ चुके हैं चंदन दत्ता। किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं, एक जाना माना चेहरा है। हर उस मुश्किल घड़ी में जनता का साथ देते, चाहे वो कोरोना काल हो चाहे कोई और इशू, हमेशा उन्होंने साथ दिया है। सबसे पहले तो इनको बधाई देते हैं, इन्होंने एक नया ऑफिस को ओपन किया और आज हम गांधीनगर में इनके नए ऑफिस में बैठे हैं। चंदन जी, सबसे पहले आपको बहुत बहुत बधाई हो।
बहुत बहुत थैंक यू एंड आपको भी बहुत बहुत बधाई। आप भी, आपको भी रिसेंटली हीरानगर पर्सनैलिटीज द्वारा best female journalist of the Jammu Kashmir को नवाजा गया, उसके लिए मैं आपको भी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जी धन्यवाद, ये ये क्रेडिट भी चंदन जी हमारी जनता को जाती है, क्योंकि जनता का ही जो जनता जो फैसला करती है वो हमारे सर माथे पे, चाहे आप हो चाहे हम हो, चाहे कोई आला अधिकारी, चाहे ब्यूरोक्रेट हो, चाहे कोई नेता हो, हम जनता के आभारी हैं।
जनता सर्वोपरि।
खास करके हीरानगर पर्सनैलिटीज जो एक पेज चल रहा है उनका भी बहुत बहुत आभारी हैं कि जिन्होंने हमें इस लायक समझा और जनता की वोटिंग से ही हमें वहां पर जर्नलिस्ट का अवार्ड मिला। सारे जर्नलिस्ट एक समान है, काम कर रहे हैं। चलिए, अगर आपने हमें मान सम्मान दिया उसके लिए धन्यवाद। चंदन जी, क्या क्या कहेंगे, जिस तरह का माहौल है, लगातार महंगाई दरें आसमान छू रही हैं, उन पर रोक लगाने के बजाय नए नए मुद्दों मुद्दे लाए जा रहे हैं ताकि जनता का ध्यान भटक जाए और कहीं ना कहीं प्रशासन सरकार द्वारा जो नीतियां हैं, जन विरोधी नीतियां, उन पर ध्यान नहीं रहे। क्या कहेंगे आप इसके बारे में?
देखिए, पहले तो मैं किसी भी सोसाइटी में कोई प्रोग्रेसिव रिफॉर्म्स हों, जैसे कि एक लाउड स्पीकर का जो बैन के लिए जो आपने मेरे से प्रश्न पूछा, मैं तो कहता हूं कि ऐसे रिफॉर्म्स होना एक हेल्दी नेशन के लिए, एक सोसाइटल फैब्रिक के लिए, एक सोशलिज्म को स्ट्रॉन्ग करने के लिए या फिर आप सेकुलरिज्म को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ही अनिवार्य हैं। क्योंकि देखिए, इस चीज़ को वो कौन लोग हैं ये भी आपके चैनल के माध्यम से आपको जनता तक पहुंचाना चाहिए कि वो कौन लोग हैं जो इसमें एक हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई देख रहे हैं। This order has applicable to each religion.
बिल्कुल।
हम कब कास्टिज्म से या रिलीजन से बाहर आएंगे और हम अपने देश के लिए बात करेंगे, नेशनल इंटीग्रिटी की बात करेंगे, अपने देश की डेवलपमेंट के लिए बात करेंगे? हमें इन सब चीज़ों से बाहर निकलना है। ये सिर्फ किताबी बातें तो बड़ी अच्छी लगती हैं।
इससे इससे लगता है डेवलपमेंट होगी लाउड स्पीकर बैन करने से?
देखिए, डेवलपमेंट का ये एक सोच है, थॉट प्रोसेस है। डेवलपमेंट ये 2002 में सर्वोच्चतम न्यायालय ने इसको बैन किया था रात को 10 बजे से लेकर 6 बजे तक, बट आप इम्प्लीमेंटेशन अब इसलिए किया गया।
इम्प्लीमेंट अभी अभी हुआ है।
आप देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल इसका यूजेज, इसकी इन्वेंशन कब हुई है? ट्वेंटियथ सेंचुरी में लाउड स्पीकर को इन्वेंट किया गया और इसकी जो मैक्सिमम यूजेज स्टार्ट हुई है, 1930 के दशक में स्टार्ट हुई है। उस टाइम क्या होता था, अगर आप इतनी ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड एरियाज नहीं होते थे, तो लोगों को बुलाने के लिए एक कॉल, चाहे वो अजान हो, चाहे वो मंदिर की आरती हो, क्रिश्चियंस की प्रेयर्स हो, तो लोगों को एक गैदरिंग इकट्ठे करने के लिए बुलाया जाता था, क्योंकि लोगों के घर दूर दूर होते थे, ताकि मिलजुल के प्रेयर कर सके किसी भी। आज आप देखिए, डेंसली पॉपुलेटेड है। अगर आप, रश्मि जी, आपने आपने भी देखा होगा, आज जम्मू में हर गली में, I think हर मोहल्ले में मंदिर है, हर गली में, हर मोहल्ले में मस्जिद है। आप गुरुद्वारा की बात करें, कितने सारे गुरुद्वाराज हैं। तो ये अगर बैन हुआ है, ये पर्टिकुलर किसी एक रिलीजन को टारगेट नहीं किया गया, सेलेक्टिव नहीं है, it is applicable to each religion. और आप ये क्यों नहीं देख रहे कि इस चीज का, ठीक है, लाउड स्पीकर का डेवलपमेंट के साथ क्या लेना देना है, एक सोच के साथ लेना। कब हम कास्टिज्म और रिलीजन की पॉलिटिक्स से ऊपर उठ के एक
इंसानियत, धर्म की राजनीति ना समझा जाए।
बिल्कुल, इसको धर्म की राजनीति ना, इसको एक प्रोग्रेसिव स्टेप समझा जाए, बिकॉज ये सबके लिए है, ये कंट्री की डेवलपमेंट के लिए, कंट्री एज ए होल को चलाने के लिए अनिवार्य है। कोई बंदा मतलब फ्रस्ट्रेट है, किसी को बीमारी है, कोई बुजुर्ग है, बच्चों की पढ़ाई का समय है, अगर कोई ऐसी चीजें, देखो, इसका हमें हर चीज का मिसयूज रोकना है। किसी चीज की इसका मिसयूज, चाहे वो पार्टी फंक्शंस में हो, पार्टी की रैलीज में हो, या फिर मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा या चर्चिज में हो, हर जगह इसका मिसयूज जो हो रहा था, हमने उस मिसयूज को रोकना आज के टाइम में बड़ा जरूरी है।
चंदन जी, एक सवाल ये भी रहेगा, जिस तरह से आ, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा या चर्च में तो बैन कर दिया गया, अब क्या सियासी नेताओं के लिए मुश्किल होने वाली, क्योंकि कहीं ना कहीं अब जो इलेक्शन का बिगुल है किसी समय भी बज चुक बजने वाला, क्योंकि इस फिलहाल डिलिमिटेशन कमीशन की जो फाइनल रिपोर्ट है वो भी सबमिट हो चुकी है। तो क्या जिस तरह से सियासी रैलियां जो कि कंपेनिंग करती थी लाउड स्पीकर के साथ, क्या वो बड़ा सवाल रहेगा कि अब उन पर भी रोक लगा दी जाएगी? क्योंकि कहा जाइए जो आदेश निकला कि रात 10 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक लाउड स्पीकर बैन होंगे, तो जब ये रैलीज निकलती हैं, बड़े बड़े जो कैंपेनिंग करने नेता लोग निकलते हैं, तो ये साथ ही लाउड स्पीकर को लेकर आते हैं। अब देखना यह है कि उन पर भी बैन लगेगा आने वाले समय में।
बिल्कुल लगना चाहिए और बिल्कुल लगेगा भी। देखिए, सरकारी तंत्र अगर खुद प्रशासन इसको इम्प्लीमेंट करवाने में लग रहा है तो they they will fix a parameters for this thing. चाहे अगर मंदिर मस्जिद की बात है तो वो एक पर्टिकुलर ऑडिबल फ्रिक्वेंसी तक ही उसको सीमित रखेंगे। अगर रैलीज की बात है तो पर्टिकुलर ऑडिबल फ्रिक्वेंसीज तक ही रखेंगे। अगर मैं बात करूं जो इसका नॉइस पोल्यूशन का जो एक्ट है वो भी यही कहता है कि अगर रूरल एरियाज हो या पॉपुलेटेड एरियाज हो वहाँ टेन डीबी टेन डेसिबल तक की फ्रिक्वेंसी ऑडियो की मतलब फ्रिक्वेंसी होनी चाहिए साउंड। मगर हम हम करते हैं हंड्रेड तक, अस्सी तक, तो हम उसका मिस यूज कर रहे हैं। उसी चीज को रोकने के लिए ये प्रोग्रेसिव स्टेप लिया गया है। देखिए रश्मि जी, आप भी पूजा करती हैं, मेरे मुस्लिम भाई नमाज भी पढ़ते हैं, क्रिश्चियन भाई प्रेयर्स भी करते हैं। मैं रोज सुबह उठ के पूजा करता हूँ, क्या मैं लाउड स्पीकर पे पूजा करता हूँ या कोई और लोग लाउड स्पीकर पे नमाज? ये तो हो गया इस चीज को एक मुद्दा बनाने वाली बात, इस चीज पे राजनीति करने वाली बात, इस चीज पे वोट बैंक पॉलिटिक्स वाली बात होगी कि इसको मुद्दा कैसे बनाया जाए। But I personally feel, I personally feel and I hail this decision of you know JMC and Indian government की ऐसी चीजों से देखो, एक टाइम में सती प्रथा जो थी उसके खिलाफ राजा राम मोहन राय जी ने आवाज उठाई थी। आज हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर रहे हैं, आज हम 50 परसेंट वुमेन हमसे भी आगे निकल चुके हैं, मेन से भी आगे निकल चुके हैं। एक टाइम वो सती प्रथा का रिवाज था, तो जब राजा राम मोहन राय ने उस टाइम आवाज उठाई थी तब उसको बड़ा क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा था। आज ये जो डिसीजन है आने वाले 10 साल 20 साल के बाद ये देश को कहां लेके जाएगा, क्योंकि थॉट प्रोसेस चेंज करने की बात है। यहां पे मुस्लिम लोग, सिख लोग, ईसाई लोग अगर ये सोचेंगे कि अभी जो नेशनल पार्टी है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, वो बीजेपी की है, तो हिंदुओं ने ये जबरदस्ती ये लॉ बनाने की, इंप्लीमेंट करवाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये यही समझाना पड़ेगा, ये माइंडसेट को चेंज करना पड़ेगा लोगों का कि ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये सिलेक्टिव रिलीजन को इसमें कोई रोक टोक नहीं देगी, सबके लिए एप्लीकेबल है।
ऐसा ऐसा ये माइंड माइंड सेटअप को चेंज चेंज करना। पर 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 एक चीज़ यही भी है ना कि यही नई नई चीज़ें सामने, कभी हिजाब कंट्रोवर्सी आ जाती है, कभी लाउड स्पीकर की कंट्रोवर्सी सामने, आखिर इन इन सारे मुद्दों को सामने लाने का क्या? जहां पर आप डेवलपमेंट की बात करते हैं, वही दूसरी तरफ महंगाई जो है, आप ही सोशल एक्टिविस्ट हैं, महंगाई दरें लगातार बढ़ती जा रही है। एलपीजी एक हज़ार चौरंजा रुपये पाँच पैसे आज रेट जो एलपीसी एलपीजी का है।
घर घर मुफ्त सिलेंडर तो बांटे गए थे, पर इतनी महंगाई की मार जो आप देखिए पेट्रोल डीजल के दाम, खाने पीने के सामान की बात करें तो इन चीज़ों पर भी तो ध्यान देना चाहिए। एज ए सोशल एक्टिविस्ट आप क्या कहते हैं इन सारी नीतियों?
बिल्कुल ये सरासर गलत है। देखो इन पे I don't know कि क्या ये फाइनेंस मिनिस्ट्री काम कर रही है या क्या इनकी पॉलिसी है। आज आप देखो पेट्रोल डीजल का दाम देखो, इसके कारण आप महंगाई देखो, स्टील का दाम देखो, जो अभी साठ बासठ रुपए प्रति किलो था, आज किसी ने घर बनाना है तो वो एक सौ बीस रुपया किलो, बारह मतलब बारह बारह सौ रुपया क्विंटल हो गया हुआ है। तो मतलब कहाँ रेट, मतलब डबल, जो मतलब पहले हम रेत बजरी माइनिंग माफिया से तंग आ गए थे, तो लोगों ने सोचा अब कहाँ जो रेत पंद्रह सौ की ट्राली है वो दस हजार की लेनी है, बजरी जो तीन हजार की ट्राली है वो सोलह हजार की मिल रही थी, लोगों ने काम बंद कराए। अब इन्फ्लेशन इतनी ज्यादा हो गई है, इनसे रेट रोके नहीं जा रहे, इनसे महंगाई की दर इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है और आम आदमी इतना क्षतिग्रस्त हो गया है। इसका खामियाजा भारतीय जनता पार्टी को आने वाले टाइम में भुगतना पड़ेगा, क्योंकि रॉन्ग प्रोसीजर।
बिल्कुल, क्योंकि जनता जनता जन, जी।
आप, आप ये मेरी बात नहीं समझे, आम आदमी दो वक्त की रोटी के लिए आज मोहताज है। एक हजार रुपया प्लस सिलेंडर का होना, that means कि ये कितना बड़ा बर्डन है।
हाँ
आप एक डेली वेजर्स को दिहाड़ी क्या दे रहे हो? आज आपने डेली वेजर्स की दिहाड़ी साठ सत्तर रुपए बढ़ाई अभी रश्मि जी, तो हाँ अभी तीन सौ,
तीन सौ रुपया हुई है टोटल, पर जो मजदूर घरों में काम करते हैं उनकी तो छह सौ रुपया है।
हाँ तो आप देखिए ना, मतलब आप सरकार की तरफ से तीन सौ रुपया की दिहाड़ी, मतलब तीन हजार रुपया महीना उसको आप दिहाड़ी का दे रहे हो, मतलब नौ हजार रुपया महीना। उसके बाद मतलब उसका जो दसवां हिस्सा है वो सिलेंडर उतने का हो गया, बाकी वो दाल चावल, मतलब अपने बीवी बच्चों स्कूल स्कूल कैसे, मतलब it is something मतलब बियॉन्ड, इनसे क्या, मतलब संभाला नहीं जा रहा है। इनको ये देखना चाहिए, जब सिलेंडर दस रुपये महंगा होता था तो ये बड़े चीख के प्रोटेस्ट करते थे ऑल ओवर इंडिया में। I remember, मैं पुरानी बात कर रहा हूँ, आज से पंद्रह बीस साल पुरानी, बिल्कुल।
जब मनमोहन जी की होती सरकार थी, बिल्कुल।
तो आज देखिए, आज मतलब कोई बात ही नहीं कर रहा है इस चीज़ में। तो आज टॉपिक भी वही है, हम भी मतलब वही बात कर रहे हैं कि लाउड स्पीकर बैन है, होने चाहिए, ये सही है या गलत है, जबकि टॉपिक ये होना चाहिए कि आम आदमी देखो कितना बिजनेस कितने ज्यादा इफेक्टेड है, पेट्रोल डीजल, इसका इम्पैक्ट
बिल्कुल किस तरह से महंगाई दरें कम की जाए, पेट्रोल डीजल के, बिल्कुल। अभी थोड़े दिन पहले आ, आ, बताना चाहेंगे अपनी जनता को पचास रुपये बढ़ा था, आज तीन रुपये पचास पैसे फिर से बढ़ा दिया। यानी चल क्या रहा है समझ ही नहीं आ रही है कि जनता क्या करेगी।
जनता अब भूखे ही मरेगी, श्रीलंका वाला हाल होने वाला है। इस तरह से ये करते रहेंगे, दो सौ रुपया लीटर तेल आ जाएगा, डीजल आ जाएगा, तो कहाँ रश्मि जी आप कहाँ स्टैंड करें? सोर्स ऑफ इनकम जनरेट नहीं हो रहे हैं इनसे, यूथ कितना अनएम्प्लॉयड है, बाईस परसेंट प्लस यूथ अनएम्प्लॉयड है हमारे जम्मू कश्मीर यूटी का।
पैसे लोगों के पास है नहीं है, तो revenue source of income generate हो नहीं रहे, ऊपर ऊपर से महंगाई इतनी ज़्यादा, आम आदमी क्या करेगा? आम आदमी आज, मतलब आज मैं बड़े दुख के साथ कहना चाहता हूँ, कहीं ना कहीं इनकी जो you know एक मिडिल क्लास और एक you know lower middle class के प्रति जो इनकी पॉलिसीज हैं वो बिल्कुल you know गलत पॉलिसी है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए चंदन जी, जिस तरह से लाउड स्पीकर बैन पर आदेश आ गया, जिस तरह आप वो बाकी सारे मुद्दे से, यानी कि जो कहीं ना कहीं जनता के, जनता को उनसे कोई लेना देना नहीं, जनता की ना ही महंगाई कम होगी, ना दो वक्त की रोटी होगी, उन मुद्दों पर क्यों नहीं बात की जाती? क्योंकि कहीं ना कहीं ये कहेंगे कि वायदा तो किया था गरीबी खत्म होगी, लगता है आपको गरीबी खत्म करने की ये कोशिशें चल रही हैं? कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता मुद्दों से भटकाया जा रहा आम जनता को, यानी उसी में उलझी रहे तो हम महंगाई दरे, क्योंकि पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं, खाने पीने की चीजें हर तरफ त्राहिमाम त्राहिमाम है। आपको क्या लगता है आने वाले समय में जिस तरह से डेली वेजर्स का मसला है, होमगार्ड्स का मसला है, एनएचएम का है, लगातार वो लोग सड़कों पर है, क्या लगते हैं जहां पर एक तरफ भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और कहीं ना कहीं जम्मू म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन इस तरह के नेतागणों को जो बयानबाजी आती है कि चार चार लाउड स्पीकर लगाओ, इस पर आप क्या कहते हैं? और वही जेएमसी बैन कर देती, चल क्या रहा है समझ में भी नहीं आ रही।
देखिए, इस टाइम मैं आपको सीधे तौर पे बता दूंगा, जम्मू कश्मीर में I don't think so कि टोटल अनार्की है, लॉलेसनेस है। There is no leader, there is no Jammu's voice right now कि जो जिसका हाल प्रधानमंत्री मोदी तक या अमित शाह जी तक पहुंचाया जा सके। जो आप अभी कह रहे हैं कि ये अभी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष कह रहे हैं कि चार चार लाउड स्पीकर लगाओ, तो इन्हीं के जो मेयर हैं वो रेजोल्यूशन पास करवाते हैं अपने ही कॉरपोरेटर से कि ये बैन होना चाहिए। तो यहाँ आप समझ सकते हैं कि मेरे हिसाब से मैं भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष किसी को नहीं समझता, वो कुर्सी मेरे हिसाब से खाली है। अ'ऊं बैठे दा, पता नहीं हवा च ही बैठे दे न, कुर्सी च नहीं बैठे दे हैन।
तो लगता है आने, आने वाले समय में परेशानी आने वाली है भाजपा के सामने, क्योंकि जनता जनता अब जवाब देने वाली है। अब लगातार जनता विपक्ष तो
देखिए, जनता जवाब जरूर देगी। ये मुद्दा अब वो जवाब के वेट करने का नहीं है, अब ये मुद्दा है कि इस जो करंट सिचुएशन है, जो प्रिवेलिंग क्राइसिस है, हमारी सांसें इन्होंने मतलब पकड़ ली हैं। आप समझो, जो सिलेंडर 1000 रुपये महंगा होना, पेट्रोल डीजल इतना महंगा होना, सरसों के तेल का रेट देखो, दालों का रेट देखो, सब्जियों का रेट देखो, आम आदमी खाने के लाले पड़ गए हैं उसको।
तो किस तरह की एज ए सोशल एक्टिविस्ट हैं चंदन जी, किस तरह की अब चुनिंदा सरकार होनी या किस तरह के लोगों को अब जनता उन पर विश्वास जताएगी? क्योंकि लगातार जिस तरह से आप देख रहे हैं सड़कों पर है आए दिन, आए दिन जनता सड़कों पर है। युवाओं की, यूथ, यूथ की बात करें, आम जनता की बात करें, एज ए सोशल एक्टिविस्ट आप क्या चाह, किस तरह की देख रहे हैं राजनीति में उथल पुथल हो रही है? एक तरफ आम आदमी पार्टी ने अब दिल्ली की पार्टी जो जम्मू में आकर अपने पैर पसारने शुरू कर दी है, वो भी अब कह रहे हैं कि हम, हमें एक मौका दे जनता, हम बिजली पानी फ्री तो करेंगे, बात ही जो महंगाई दरें वो भी कम करेंगे, कहीं ना कहीं जम्मू के हालातों को जरूर हम सुधारने का प्रयास करेंगे।
देखिए, जिस हिसाब से मुझे हालात नजर आ रहे हैं, मेरे को ये लग रहा है कि आने वाले 2 साल में कहीं फाइनेंशियल इमरजेंसी हमारे देश में ना लग जाए।
और यहाँ पे मतलब मुझे किसी ने एक बात कही थी कि एक ब्रेड के टुकड़े के पीछे कहीं लड़ाइयाँ ना हो जाए। मैं बहुत बड़ी बात कह रहा हूँ आपके चैनल पर, ये बहुत ही चिंता का विषय है।
ये चिंता का विषय है, ये बहुत बड़ी चिंता, बिल्कुल
राजनीतिक पार्टियां जो नहीं बनती हैं वो that is a different issue, but अभी जो मुद्दा है कि इस इन्फ्लेशन को कैसे कंट्रोल में करना है, प्लानिंग कमीशन क्या कर रहा है, फाइनेंस, फाइनेंशियल मिनिस्ट्री क्या कर रही है, फाइनेंस मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया, उनको वैसे प्रावधान लाने चाहिए ताकि इस महंगाई को रोका जा सके और इसको कम करा जा सके। आम आदमी पिस रहा है, इसका खामियाजा इनको भुगतना पड़ सकता है आने वाले टाइम में। That is a summer खामियाजा भुगतने के लिए लोग जिंदे होंगे तो तब रहेंगे ना। ये तो अब खाने के लाले पड़ गए रश्मि जी, आप बात समझें, आप मतलब आप सरसों का तेल मतलब डबल से ऊपर जा चुका हुआ है, और पेट्रोल आपने कभी जिंदगी में नहीं देखा कि इतना मतलब महंगा हो गया, और डीजल इतना ज्यादा महंगा हो गया।
बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं, बिल्कुल।
मतलब अब हम कहाँ जा रहे हैं?
अब जब घर से बाहर निकलते सोचना पड़ता है गाड़ी लेकर जाए नहीं, स्कूटर लेकर जाए या नहीं, दो टू व्हीलर लेकर, पॉकेट में पैसे होने चाहिए पेट्रोल होने के लिए, बिल्कुल।
गाड़ी बिल्कुल एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल। आज हम एवरेज को कैलकुलेट कर रहे हैं कि क्या मतलब, हाँ मतलब पहले हम सोचते नहीं थे। पहले अगर मैं let us suppose जैसे मैं रिहाड़ी ये में रहता हूँ, मैं गांधीनगर आना है या छन्नी जाना है, तो अगर मैं 500 का भी तेल डलवाऊंगा तो 2-3 दिन चले चलता था, वो 4 दिन चलता था। आज मतलब आप रिहाड़ी से गांधीनगर आए तो आपको 500 चाहिए, वापस आप मतलब 1000 रुपया चाहिए आपको। तो that, that means कि मतलब ओवर बर्डन ये मतलब बहुत ज़्यादा ह्यू एंड क्राई हो चुकी है। I think कि ऐसे इनको प्रावधान लेने चाहिए। मैं यही आपके चैनल से मोदी साहब को अपील करता हूँ कि ठीक है, जम्मू कश्मीर में अगर आप अच्छे नुमाइंदे नहीं दे पा रही है आपकी पार्टी, वो सेलेक्टिव अप्रोच नहीं अपना रही कि जो जम्मू की वॉइस, तो इस चैनल के माध्यम से शायद उनके कानों में ये मेरी जम्मू की जनता की गुहार पहुंच जाए आपके चैनल के माध्यम से कि आप देखें कि जम्मू कश्मीर में क्या हो रहा है, यहाँ पे कितनी अनार्की है, लॉलेसनेस हो चुकी है। आप देखें, आप ब्यूरोक्रेटिक लेवल पे, एलजी लेवल पे आप उनकी फंक्शनिंग देखें, उनको वेरीफाई, करेक्टिव, उनके ऊपर स्क्रूटनी रखें कि क्या वो कर रहे हैं, क्या प्रावधान अपना रहे हैं, कैसे करना है और ये महंगाई को कैसे कंट्रोल करना है। I think कि आपको ये स्टेप्स लेने पड़ेंगे।
जी धन्यवाद। दर्शकों, ये थे हमारे साथ social activist Koti colony welfare trust के चेयरमैन चंदन दत्ता। समाज सेवियों की राय लेना बहुत ही अनिवार्य होती है, क्योंकि वो समाज में जाकर ग्राउंड लेवल पर काम करते, समाज के लोगों की चिंता करते, उनके बारे में जानने का प्रयास करते। साफ तौर पर ये कहा कि जिस तरह के हालात हैं, आने वाले समय में कहीं ना कहीं लोग एक रोटी के टुकड़े को तरसेंगे, उसी के चलते छीना झपटी का माहौल होगा। क्योंकि कहा तो ये गया था कि गरीबी खत्म होगी, बेरोजगारी खत्म होगी। आम आए दिन हम देखते हैं जितने धरने प्रदर्शन शायद इस समय में हुए, शायद पहले कभी हुए हों, तो वो जनता भी जानती, हम भी जानते। एक तरफ से आपने कहा था गरीबी खत्म होगी, पर आज के दौर में गरीबों को ही खत्म करने का लगातार प्रयास किया जा रहा है। क्यों नहीं प्रशासन और सरकार उन मुद्दों पर काम करती जो जनहित में हो, जो जन विरोधी ना हो। अगर कोई फैसला थोपना हो तो एकदम से आप रातों रात उस आदेश को लाकर थोप देते हैं, पर जो जनता चाहती है उस फैसले को क्यों नहीं आप सुनते? उस फैसले को क्यों इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता? क्यों महंगाई दरें लगातार बढ़ रही हैं? क्यों पेट्रोल डीजल के दाम, क्यों एलपीजी सिलेंडर का दाम अब एक सौ चौरंजा पॉइंट पाँच हो चुका है? सिलेंडर तो मुफ्त बांटे गए, अब सिलेंडर भरवाने के लिए भी जो जनाब पैसे होने चाहिए। तो जनता किससे सवाल करेगी? सरकार से। सरकार किसने बनाई? जनता के द्वारा बनाई गई, जनता के लिए बनाई गई। पर सवाल बड़ा ये है कि आखिर सुनने वाला कौन है? क्या इन हालातों से आने वाले समय में जनता को निजात मिलेगी? ये बड़ा सवाल रहेगा। और जनता ही है जो सरकारें बनाती भी है और बिगाड़ती। क्या जिस तरह से चंदन दत्ता जी ने कहा कि आने वाले समय में जिस तरह के हालात है, भाजपा को जरूर उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा, क्योंकि वो इस बार तो बड़ी कॉन्फिडेंटली कह रहे हैं पचास प्लस, पचास प्लस। वहीं दूसरी तरफ जो विपक्षी दल है और साथ ही साथ जो डेली वेजन है, होम गार्ड है, जो आम जनता है, अब की बार वो कह रही है पचास पार नहीं बल्कि इस बार भाजपा को लखनपुर पार जाना पड़ेगा अगर उन्होंने जन विरोधी नीतियों को खत्म करने का प्रयास नहीं किया। अपने कमेंट्स, अपने सुझाव जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।